नमस्कार आप देख रहा हैं सिटी पोस्ट मैं हूँ अब इसे एक मिस्तरा बिहार का राज़ती घटना करम बहुत तेजी से बदल रहा है बड़ी खबर सामने आ रही है बिहार के सियासी गलियारों से और खबर ये की बीजेपी के कदावर नेता संजे पासवान ने बिहार के पुर्व सियम सरह हिंदुस्तानी आवाम मुर्चा के राश्टी अध्यक जीतनाम मांजी से मुलाकात की है संजे पासवान अगर ये नाम आपको याद हो तो ये वही नाम है जिनोंने बिहार के सियम नितीश कुमार को बिहार छोड़कर केंद्र की सियासत करने की सलाह दी थी और बीजेपी के निताओं के लिए सियम की कुरसी छोड़ने की सलाह दी थी और उसके बाद बिहार की सिय कितनी गर्माई थी ये आप सब जानते हैं जेडियू और बीजेपी के रिष्टे लगातार तलक हुए थे संजे पासवान की इस बयान के बाद तो इस मुलाकात के माइने निकाले जा रहे हैं संजे पासवान मिलने पहुँचे थे पुरुवसीयम जितना मांजी के घर पर उन आई तोर पर एंडिये की ताकत बढ़ेगी अपहले देखिये किस तरीके से मिलने पहुँचे हैं और क्या कहा है इस मुलाकात पर संजे पासवान ने इसलिये हम सम्रो मन्हिशं करने आते हैं चिंतर करने आते हैं अशचे दलित महादलित समाज नोए इस तेश में हैं रिस मैंद्रOOOO अफलोग ने इनका हर तो दिया कि आ राप को श्रुत है किसमस्ताइद पने हुआ हैं इनका हाथ मिलेगा, माजिद का हाथ मिलेगा? सब्सक्स अंबार में है, और हमारी शुक्रामना है, शुर्फ जिर्पास निशित और उसे आप एक इंकाम पर रहे हैं, और आजे भी इसकाम पर रहेंगे. जितना माजिद जिसना अन्या हुआ है, वो न्या होगा आप? बड़ी खबर बिहार के सियासी गलियारों से बीजेपी के कदावर नेता अमेलसी संजे पासवान ने पुरुब सियम जितनरा माझी से मुलाकात की है, मुलाकात के बाद बिहार के सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है, राजविती का पारा चड़ गया है और मुलाकात के माएने निकाले जा रहे हैं, संजे पासवान बी जे पी के उनने ताओं में से हैं जो CEM 90 कुमार पर लगातार हमलावर रहे हैं हालाकि इसको राजजितिक मुलाकात तो नहीं बताया संजे पासवान ने ये कहा कि वो छट का परसाद देने आए हैं लेकिन सियासत में जब इस तरह के इस तरह की मुलाकाते होती है तो जाहिर तोर पर उसके अपने माइने होते हैं राजनिती में कुछ भी यूही नहीं होता इस मुलाकात को लेकर भी जो तस्वीर है उधीरे-धीरे साफ होगी और सियासत में जो खिचली पक रही है संजेपासवान और जितना मांजी के बीच कोई खिचली पक रही है तो जाहिर यह वो तस्वीर भी साफ होगी थोड़ा इंदजार करना होगा इस खबर में इतना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ सेयर करें हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन जरूर दबादें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे प्यार समुर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद